आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार नमस्कार मैं हूँ मुसकान अजमानी और आप देख रहे हैं प्रदेश का विश्वसनिया चैनल प्राइम टीवी चलिए रुख करते हैं स्वक्त की बड़ी खबरों की ओर यूपी सीम योग्या दितनात आज जहासी दोरे पर जाएंगे जहां सीम आयुक्त सभागार में मंडल की विकास कार्यों और कानून व्यवस्ता की समीक्षव बैठक करेंगे साथी कावों में ढिलाई और लापरवाही मिलने पर अफसरों की क्लास भी लगाएंगे इस दोरान सभागार में जहासी के सभी अफसर मौजूद रहेंगे आपको बता दे की मुराटा गाउं में बन रही पानी के टंकी का भी मोख्य मंत्री निरिक्षन करेंगे इसके साथ यसी करोड से जादा की लागत से टंकी बनाई जा रही है तो आपको बताते चले कि योगी सरकार अपने दूसरे कारिकाल में अक्टिव नज़र आ रहे हैं और यही वज़़ा है कि उन्होंने सभी विभागों के मंत्रियों को सौ दिनों का एजंडा दे दिया है सौ दिनों का रोड मैप भी सभी विभागों के मंत्रियों दौरा तैयार किया जा रहा है जिसके लिए सीयम योगी भी अब जमीनी स्तर पर काम करते हुए नजर आ रहे हैं यही वज़़ा है कि लगातार जो सीयम योगी आदितनाद है वो प्रदेश की कई जनपदों में ल समीक्षा करेंगे साथ ही जो विकास कार है उनकी प्रग्दी की भी रफ्तार देखेंगे तो आपको बताते चले कि बीते दिनों सीयम योगी अदितनाद राम की नगरी में मौजूद थे जहां उन्होंने विकास कारियों की समीक्षा करने के साथ ही अधिकारियों के साथ ब विभान्शू हमारे साथ उर चिके हैं विभान्शू सीयम योगी आज जहासी दौरे पर जा रहे हैं तो जहासी में उनके कौन-कौनसे कारिक्रम जो है वो निर्धारित किये गए हैं अपने दो दिवसी जहासी दौरे पर जा रहे हैं आपको बताए कि आज धाई बजे के करीब उनका हेलिकॉप्टर लखनौस से प्रस्थान करेगा और पुलिस लाइन जहासी में जाके रुकेगा और वहीं आपको बताए कि चार बजे आयुक्त सभाकार में जो जन पतिनिदी जहासी मंडल के भाजपा के नेता है साथी साथ जो जिम में दरान है एवं जो अभी हाली में चुने गए विधायक है उनसे जहां सौ दिनों का खाका तेयार करने की बात की जारी है तो उसी के समझ से जो मंत्री होंगे जल सक्ती मंत्री स्वतन देव सिंग तो पानी की पर् आई कि जहासी मंदल के विकास कारियर एवं समिक्सा की बैठक करेंगे अभी हाली में आपने देखा कि बुंदेलकंच छेत्र के जहासी के निकट्तम ललितपूर में दुसकर्म की वारदात आई थी जिसमें माना यह जा रहा था कि लॉइन और को लेकर विपक्स कहीं ना कहीं पक्स पे हमलावर हो रहा था वहीं अगर देखे तो अखिलेस यादों समित तमाम जनपति निदी वहाँ गये और कारून वियस्था का कारून वियस्था पे सवाल उठाते हुए तकालीन सरकार पे उन्होंने घेर रहते हैं उसी क्रब में आज मुख्यमंत्री योगी आदिति ना थी इस घटना के बाद वहाँ जाएंगे साथी साथ मंदल के जो कारून वियस्था है विकास को लेकर उनके संबंदित अधिकार करेंगे और कारून वियस्था को लेकर एडीजी जोन एस पी और तमाम जो अधिकारी हैं उनके साथ समिक्षा बैठक करेंगे और जो कारून वियस्था को और वहतर बनाने को लेकर उन्हें निर्देश देंगे वहीं आपको बताने कि यह दौरा दो दिवसी है और आठ सीम को सियम जो है वो शियम जाएंगे अब जाके मध्यपरदेश के दत्या में और दत्या में पीठ हेए जाकर रहा हा दर्शन करेंगे आपको पताएंसी से मध्यपरदेश सीमा और टी लाके निविकसन करेंगे और जया जाए जातरी मे suppressed' अधिकारियों को जल से जल उसे पूवा करने को जिमतरानों को जल से लगद करने को लोकिन निर्देश देंगे. अगर जह सी दौरे की सी ainda की बात की जाये तो इन तौरान वो किन किन ऐसे कार है जिनकी समीक्षा करेंगे? जी अगर बात की जब प्रमुक्ता से तो जल जीवन मिसन योजना एवं कानून विरस्था एवं जासी छेत्व बुंदेलकन छेत्व के विकास के लिए वहां जो अधिकारी है जिम में दरान है उनसे बात करेंगे वहीं आपको बताए कि इस सरकार में पस्ताविक दो एयरपोर्ट है जिसमें आपने पिछली सरकार में देखा कि प्रवांचल एक्सप्रेस्वे बनके तयाब हुआ उसी करम में सरकार में एक निर्ना लिया है कि हम आगामी पांच सालों में गंगा एक्सप्रेस्वे एवं विकास कारे को लेकर अधिकारियों को वहां निर्देश देंगे साथी साथे वहां विसेश परियोजना जो जल की समस्या रहती है उसको लेकर जो पेजल की समस्या है उसकी बेशमिच्छा करेंगे हाली में प्रदेश के जल सक्ती मंत्री सुतन देश सिंग ललितपूर जहा कि और दोरे के और असलिए के जो और अगर बात करें तो आसपास के जो इलाके हैं क्या वो यह भाजधानी से उन्हें यह जैसा बनाये जा सकेंगे विभानशु अगर जहांसे की बात की जाये तो ये रानी लक्षमी बाई की नगरी की नाम से जाना जाता है और ये पूरे विश्व में इसी नाम से प्रसिद्ध है तो क्या लगता है जो CM योगी 100 दिनों का एजंडा लेकर इस वक्त जमीनी इस्तर पर नजर आ रहे है तो 100 द पर ंब समुड़क लेकर उदंकी अलग ही महा तो काान चाह है उसी कंड़ में आपको बता दे की देश की अजादी की जो पहली सिपाही कह सकते है वानी लक्यी भाई उनकी तरफ से उनकी जो जन्वस्थली है साथ शात norm रहा उसको बिगास को लDay का मुख्यमंत्वी की तब से पहल की जा सकती है जहासी को जो देश में एक अलग पहचान मिली है उसे टूरिजम के तौर पर और कैसे विकास किया सकता है इस पर भी बात की जा सकती है वही आपको बताएं कि जहासी अगर देखे तो तमाम सरकारे आती वही वगर जहासी में वह करें या अगे की ते तैरी त्रपार में जो बुंदेल खंड का इलाका विकास से वंचित रह गया था योगिस सरकार में उनका भी विकास किया जा सकता है धन्यवाद ग्वाँची इस ख़र पर हमारे साथ जुटने के लिए तो जासी दौरे पर सियम योगी अधितनात जा रहे हैं जहां वो अधिकारियों के साथ समीक्षा करेंगे साथ ही विकासकारियों की जो रफतार है वो भी जाचेंगे इस दौरान सीम योगी अधिकारियों के साथ बैठा करने के साथ ही वहाँ पर कानून व्यवस्था का हाल भी जानेंगे तो सीम योगी अपने दूसरे कारिकाल में लगतार एक्टिव नजर आ रहे हैं यहीं वज़ा है कि सीम योगी के साथ साथ उनके जो मंत्री है वो भी जमीनी स्तर पर काम करते हुआ ही नजर आ रहे हैं और सौध इनों के एजेंडे को पूरे करने में जुट चुके हैं आम जनता को एक बार फिर से बड़ा जटका लगा है घरेलू एलपीजी सेलेंडर की कीमतों में 50 रुपए का इज़ाफा हुआ है इसके साथ याप घरेलू सेलेंडर की कीमत 999.50 रुपए प्रती सेलेंडर हो गई है ईलपीजी सेलेंडर की बड़ी होई कीमते आज से ही पूरे देश में लागू हो गई हैं ईलपीजी सेलेंडर के दाम ऐसे वक्त में बड़े हैं जब आम आदमी फहले ही पे्ट्रोल और डीजल पर महंगाई की मार ज्येल रहा है जहाँ LPG gas cylinder यानि कि जो घरेलो gas cylinder है उनके दामों में 50 रुपए की बढ़ोतरी की गई है इसके साथ ही आज से पूरे देश में यह जो नई कीमते हैं यह लागो कर दी जाएंगी वहीं आपको बताते चले कि अब घरेलो सिलेंडर की कीमत 999.50 रुपए प्रोती सिलेंडर बहुच चुकी है इस खबर पर जादा बाचीत के लिए हमारे समवाद दाता विभानशू हमारे साथ जुर चुके है विभानशू आप एक बार फिर से जंता पर महंगाई की मार परत देखें तो 50 रुपए की बरहुत्री हुई है आज सुबह अगर बात करें तो जो घरेलो कैसा है जो 14 किलो का आता है उसे 50 रुपए का इजाफ़ा होते हुए वो 999 रुपए 50 पैसे यानि हजार रुपए में 50 पैसे कम हो गया है वहीं आपको बताएं कि अगर बात की जाए विधानसवा चुनाओ के बाद से तो विधानसवा चुनाओ के बाद लगबग दूसरी बार इस रेट को बढ़ाए गया है पिछले दिनों आपने देखा कि 50 रुपए बवहुत्री की गई थी और 700 की बवहुत्री की गई तो कई ना कई अगर देखे तो जो ग्रहक है जो पेलू गैस उपियोग करता है उसके जेब पर कही न कई असर देखने को मिलेगा क्योंकि अगर बात करें तो इधन के दाम के साथ साथ वसोई गैस के दाम बढ़े हैं तो इधन के दाम बढ़ने से सबजियां और तमाम जो जो जुड़ी संबंदित चीजे होती है किसं से व दानसवा चुनाओं के बाद लगाता विपकसी पार्टियों के दाम महेंगाई को कहा गया था और अभी भी कहा जा रहा है तो सरकार को इस पे अच्छे नीती बना कर और जो इधन है और तमाम चीजे है जो उन्हें जो जनता की आसा पे इस्चा है उसकी उन्हें के पर जो असर आ रहा है उस पे मैं कर्टोल करना थे जी लेकिन अगर भाजपा के घोशना पत्र की बात की जाया तो भाजपा ने अपने घोशना पत्र में साफ साफ ये लिखा था कि उनके सरकार दुबारा बनने पर महेंगाई पर लगाम लगेगा लेकिन अब जो जमीनी स्तर पर दिखाए दे रहा है वो नतीजे तो उसके ओलट दिखाए दे रहे है दिए मुशकार अगर बात करें तो जब मैनिफेस्टो की अगर बात करें तो इस तरह के नारे भी दिये गये थे कि बहुत हुई पेट्रोल कि मार और नाम लेकर की ऐसी होगी सरकार तो कहीं ना कहीं जं तो अभी भी जो जनता है वो आसा पेक्सा लगा के बैठी है सरकार जो महंगाई का दर बढ़ता जा रहा है उससे निजाद दिलाएगी उस पर कंट्रोल करेगी लेकिन सरकारों की बात की जाए तब भाजपा के जो नेता और मंत्री है वो लगातार प्रदर्शन करते हुए न ताधीम पार्टी है वो सप्ता के अंदर में है तो जो वेपक्षे बैठा हुआ है उसको आप दर्शन का पूरा हग बनता है बगर उनकी तरब से बहुत धिलाई परता है बरदास की जारी है जो जनता की समझ्याओं का उठाने का काम होता है वो तमाम पार्टियों का है सभ अब भाजपा सत्ता से बाहर हुआ करती थी तो उससे में भाजपा के तमाम नेता सरकों पर सिलेंडर लेकर महंगाई की दलील देते हुए सरकार को घेरते थे तो कई न कई दिनों को देखते हुए और आम जो नागरिक है उसको रहत देने की काम सरकार को करना चाहिए और व कीमतों में 50 रुपए का इजाफा देखने को मिला है जिसके साथ याँ घरीलू गया सिलेंडर की जो नई कीमत है वो 999.50 रुपए प्रती सिलेंडर तक पहुच गई है साथ याँ अब LPG सिलेंडर की बड़ी हुई कीमतियास से ही पूरे देश में लागू हो जाएंगी और ज जनता को महंगाई का जटका लगा है जो है LPG गैस लेंडर के दामों में बढ़ोत्री की गई है तो आपको बताते चले कि योगी सरकार के दूसरे कारिकाल के पहले यानि चुनावों के पहले भाच्पा ने अपने मैनिफेस्टों में लिखा था कि वो महंगाई पर लगाम की वो महंगाई को कंट्रोल करेगी लेकिन जब से भाच्पा की सरकार प्रदेश में आई है तब से उनके मैनिफेस्टों के उलट काम देखने को मिल रहा है जहां लगातार पेट्रोल डीजर कमर्शल सिलेंडर और घरेलू सिलेंडर के दामों में बढ़ोत्री देखने को मि होज गई है 999.50 रुपए प्रती सिलेंडर अब कीमत हो गई है साथ ही लपीजे सिलेंडर की बढ़ी हुए कीमते आज से ही पूरे देश में लागू हो गई है तो आपको बताते चले की महंगाई का डबल अटेक लोगों पर हुआ है और लपीजे गया सिलेंडर के दाम भी ऐसे वक्त पर बढ़ाए गए है जो पहले से ही आम आदमी बढ़ती पेट्रोल और डीजल की कीमतों में फसा हुआ है तो लगातार महंगाई की मार पढ़ती हुई जंता पर नजार आ रही है कभी पेट्रोल कभी डीजल कभी कमर्शियल सिलेंडर तो अब घरीलू गया सिले इंडेस के दामों में भी इजाफा किया गया है तकरीबन पचास रुपए का इजाफा किया गया है आम आदमी पर लगातार महंगाई की मार पढ़ती हुई नजर आ रही है जहां पैचोल और डीजल ने पहले ही जंता की कमर तोड रखी है तो वहीं अब अलपीज सिलेंडर के दाम बढ़ने से ही लोगों की परिशानी और जादा बढ़ गई है घरेलो गया सिलेंडर का दाम अब 999.50 रुपए बहुच गया है इस ख़बर पर तमाम जानकारी के लिए गोरकपूर से हमारे समवादाता हिमांशू जो चुक है हिमांशू जनता की पहले से ही पैट्र को मिल रहा है हमारे समवादाता से हमारा संपर्क तूट गया है लेकिन अम उनसे दुबारा संपर्क साधने का प्रयास करेंगे तो लगाता है जनता पर महंगाई की मार पड़ती हुई नजार आ रही है इसली को लेकर लगाता जो है वो विपक्षी पार्टियां है वो पड़ती होई नजार आ रही है जहां पहले ही पैट्रोल और डीजल ने पहले ही जनता की कमर तोड़ रखी है तो अब घरेलू एल्पीजे सिलेंडर्स के दामों में भी बड़ोत्री देखने को मिली है तो लोगों का क्या कुछ कहना है इस बड़ती कीमतों पर बिल्कुल पर लगाएगी यानि कि महंगाई पर अंकुछ लगाएगी लेकिंडर्स के दावे कर रही थी कि महंगाई पर अंकुछ लगाएगी जब से भाजपा के सरकार प्रदेश में आई है लगातार महंगाई बढ़ती जा रही है ओर आप बढ़ती पाहती जबसे आप कर दोगों टो तो है महंगाई कि अर्शेर की बात है कि इतनी महंगाई की आजी की आजी की आमगरी जो है तीनित है उसके बहुता जारा है महंगाई की मार बंती जा रही है को को से बहुता हुँ है। करना करना को रही है तो इससे महिलाओं का बजट कितना पिगड़ा है यानि कि महिलाओं का बजट कितना असर करेगा दनेवाद इमानशु इस खबर पर हमारे साथ जुनने के लिए तो लगातार यानि भाजपा सरकार निचनावों से पहले जो अपने मैनिफेस्टों में वादे और दावज़ाओं कि ये थे वो लगातार विफल होते हुए नजर आ रहे है जबकि प्रदेश की जनता पर महंगाई का डबल अटैक पड़ता हुआ नजर आ रहे है फिलाल इस बुलिटिन में इतना ही देश्चा प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए प्राइम ट कर दो का